Hello students, welcome to the circulatory system lecture number 5। आज हम पढ़ने वाले हैं ब्लड प्लेटलेट्स यानी कि thrombocytes. Blood platelets initiators of clotting of blood. ये जो हमारे बॉडी में क्लॉटिंग होता है ये हमारे ब्लड प्लेटलेट्स के वजह से ही होता है। यहाँ पे मैं लिखना भूल गई हूँ, ब्लड प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइट्स। उसको बोलते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। ओके, ये इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखना, ठीक है। ये ब्लड प्लेटलेट्स उनके स्ट्रक्चर्स देखते हैं। These are minute oval और राउंड स्ट्रक्चर्स। ये बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं, ओवल और राउंड होते हैं, ठीक है। These are about 2 lakh to 4 lakh पर क्यूबिक मिलीमीटर। इनका नंबर क्या है? अबाउट 2 लाख टू 4 लाख है इन ए मिलीमीटर क्यूब। एक बात आप और देख लो, ये जो ब्लड प्लेटलेट्स है इनके स्ट्रक्चर्स क्या हैं? माइन्यूट ओवल और राउंड स्ट्रक्चर्स। जबकि हमारे डब्ल्यूबीसी का स्ट्रक्चर क्या था? एमोइबर्ड। और आरबीसी का स्ट्रक्चर क्या था? बाइकॉनकेव डिस्क शेप्ड। ओके, ये सब इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आ सकते हैं। डब्ल्यूबीसी एमोइबॉइड और आरबीसी का क्या था? ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज़्यादा ही आता है। ये क्या है? बाइकनकेव डिस्क लाइक। ओके, उसके बाद देखते हैं उनके लाइफ स्पैन क्या है। जो प्लेटलेट्स है उनका लाइफ स्पैन क्या है? 3 टू 5 डेज। जबकि हम अगर देखें तो आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना था? 120 डेज। ये भी डिस्ट्रॉयड इन स्प्लीन, आरबीसी भी destroyed in spleen and liver, ये भी destroyed in spleen. Okay, spleen क्या है? एक टॉन्सिल का, अ, ग्लैंड है। ओके, एक लिम्फेटिक ऑर्गन है जो कि हमारे, अ, अ, एब्डोमेन में है। एक लिम्फेटिक ऑर्गन है जो हमारे एब्डोमेन में है। मैंने टॉन्सिल का ऑर्गन, अ, गलती से बोल दिया था, टॉन्सिल भी एक लिम्फेटिक ऑर्गन होते हैं। ओके, और ये देखिए, produced in giant cells megakaryocytes in the red bone marrow. ये भी कहाँ पे प्रोड्यूस्ड होते हैं? रेड बोन मैरो। यहाँ पे ज़्यादा स्पेसिफिक करके लिखा है कि ये जो प्लेटलेट्स होते हैं ये मेगाकैरियोसाइट्स में फॉर्म होते हैं, जबकि जो रे-, अ, आरबीसीज हैं उनमें ऐसा कुछ नहीं लिखा था कि, अ, पर्टिकुलरली कौन से सेल्स में होते हैं। उनमें लिखा था कि ये कहाँ पे फॉर्म होते हैं आरबीसी, रेड बोन मैरो में। ये भी रेड बोन मैरो में ही फॉर्म होते हैं। ओके, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात हम आज करने वाले हैं वो है क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, जो कि, हमारे जो थ्रोम्बोसाइट्स हैं, ब्लड प्लेटलेट्स, उनका सबसे इम्पोर्टेंट काम है बॉडी में। ओके, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, जिसको हम कोआगुलेशन भी बोलते हैं। और मैंने थोड़ा बहुत कुछ आपको बताया था कि ये जो मांस है, अगर हमें कट लग जाती है तो ये एक मांस सा हो जाता है, ऐसा एक मांस सा हो जाता है, उसको हम बोलते हैं क्लॉट बोलते हैं। ये जो थ्रेड लाइक है इसको हम फिब्रिनोजन बोलते हैं। मैंने थोड़ा बहुत आपको बताया था, लेकिन आज हम क्या करेंगे, पूरा देखने वाले हैं कि हमारे जो क्लॉटिंग है वो कैसे होता है, स्टेप वाइज हम आज देखने वाले हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ज़्यादा नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इम्पोर्टेंट है। We should know it, क्योंकि एग्जाम में आए ना आए, this is called biology. We should know about our body, we should know what is going inside our body. Okay, ये क्या मतलब क्लॉट के प्रोसेस हम देखते हैं। पहले क्या होता है, जो इंजोर्ड सेल्स हैं, प्लेटलेट्स हैं, जो डिसइंटीग्रेट होता हो जाते हैं, वो उनके साइड में वो कुछ रिलीज करते हैं। वो क्या है, थ्रोम्बोकाइनेज। फर्स्ट मैं लिख देती हूँ। ओके, मैं एक आपको मतलब एक पहले आपको मैं कुछ टेबल सा बना देती हूँ, फिर मैं समझाऊंगी। ओके, जो आपके बुक में ही लिखा है, ये जो टेबल मैं बनाने वाली हूँ ये आपके बुक में ही है। पहले क्या हो गया, इंजोर्ड सेल्स। ओके, मैं इंजोर्ड सेल्स को आई जे सी लिख रही हूँ। इंजोर्ड सेल्स क्या रिलीज करते हैं, थ्रोम्बो, ओ सॉरी, थ्रोम्बोकाइनेज। मैं थ्रोम्बोकाइनेज को टी एच बी के लिख रही हूँ, ठीक है। थ्रोम्बोकाइनेज, थ्रोम्बोकाइनेज क्या करता है, वो क्या करता है, वो एक एंजाइम की तरह एक्ट करता है, ठीक है। एक प्रोथ्रोम्बिन होता है। ये सब आप डिटेल में पढ़ोगे आगे जाके, जब आप ट्वेल्थ में जाओगे, इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाओगे, लेकिन अभी जो है आपको इम्पोर्टेंट है वो सब मैं आपको यहीं पे बता रही हूँ। प्रोथ्रोम्बिन, ये प्रोथ्रोम्बिन कैल्शियम, जब कैल्शियम आयंस आते हैं, ये इनएक्टिव है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इनएक्टिव है, ये इनएक्टिव है, यहाँ पे कैल्शियम आयंस है। और एक बात आप देख लो, आपको क्वेश्चंस में आता है कि कौन सा मिनरल्स जो है हमें क्लॉटिंग ऑफ ब्लड में हेल्प करता है, आप क्या लिखोगे, कैल्शियम। वो मिनरल्स कौन सा है, कैल्शियम। ओके, ये थ्रोम्बोकाइनेज जो है, जिसको हम थ्रोम्बोप्लास्टिन्स भी बोलते हैं, थ्रोम्बोकाइनेज को हम थ्रोम्बोप्लास्टिन्स भी बोलते हैं, अभी तो उसको फैक्टर एस और स्टुअर्ट फैक्टर भी बोल रहे हैं। ये सब कुछ आपके बुक में ही लिखा हुआ है। ओके, थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज होता है, थ्रोम्बोकाइनेज कौन रिलीज करता है, जो प्लेटलेट्स होते हैं वो उनके साइड में, वो ये जो थ्रोम्बोकाइनेज यहाँ पे आते हैं वो कैल्शियम आयन के साथ मिलकर क्या करते हैं, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन बना देते हैं। जो एक थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन, ओके, ये इनएक्टिव था लेकिन ये एक्टिव है। आपको ये भी क्वेश्चन आ सकता है, the inactive form of thrombin और the active form of prothrombin, okay. ये एक एंजाइम की तरह काम करता है, okay, act as enzyme, okay fine. उसके बाद क्या होता है हम देखते हैं। ये आप यहाँ पे रख लो आपका क्या है, थ्रोम्बिन, ओके, थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन वो कैसे काम करता है, एक्टिव फॉर्म है प्रोथ्रोम्बिन का, it acts like an enzyme. यहाँ पे फिब्रिनोजन होता है आपके ब्लड में, फिब्रिनोजेन, ये इनएक्टिव है, फिब्रिनोजेन इनएक्टिव है। ये क्या हो जाता है, फिब्रिन, ओके, फिब्रिन। ये एंजाइम के तरह जो हमारा थ्रोम्बिन है ये एंजाइम के तरह काम करता है, it acts like an enzyme. और फिर क्या होता है ये, हाँ सॉरी मैंने एक गलती से बता दिया, ये इनएक्टिव नहीं, ये इनएक्टिव नहीं, ये क्या है, ये इनएक्टिव नहीं, ये क्या है, दिस इज सॉल्युबल। ये क्या है, सॉल्युबल है, आ, या ये सॉल्युबल है। और ये जो फिब्रिन है ये इनसॉल्युबल है। ये जो थ्रेड लाइक आप देख रहे, देख रहे हो यहाँ पे देख लो, ये जो थ्रेड लाइक है ना यही इनसॉल्युबल है, यही फिब्रिन है, ओके। तो ऐसे तो हमारा छोटा सा मतलब हम बोल सकते हैं कि एक, अ, समरी के तरह हमने कंप्लीट कर लिया हमारा क्या, क्लॉटिंग साइकिल। क्लॉटिंग के जो फैक्टर्स हैं, मेन रिएक्शंस हैं, मैं हमने कंप्लीट कर लिया। लेकिन हम अब डिटेल में जाएँगे, जो हमारा क्लॉटिंग है उस प्रोसेस को हम डिटेल में देखेंगे, ओके। पहले क्या होता है चलो देखते हैं। First step, first number one, ये आप याद रखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चीज़, क्लॉटिंग वाला चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले क्या होता है, thrombokinase released from injured tissue cells and the platelets, okay, which disintegrate at the site of the wound, release a substance thrombokinase. ये जो थ्रोम्बोकाइनेज है, थ्रोम्बोकाइनेज, ये thrombokinase, um, black thrombokinase released O thrombokinase released by I J C injured tissue, I injured tissue cells and platelets. वो कहाँ पे? At the site of the wound. Okay, thrombokinase release होने के बाद क्या होता है, ये देख लो आप, ये देख लो, ये क्या है, ये सेरम है। Serum, what is serum, I will tell you, मैं अभी बता देती हूँ। Serum is blood plasma without blood corpuscles. आप बता सकते हो sorry, blood plasma without fibrinogen, मैंने गलती से बता दिया। Serum is blood plasma without fibrinogen. ये देख लो। इसके बाद हम क्या करेंगे, थ्रोम्बोकाइनेज, ये हो गया पहला स्टेप। उसके बाद क्या रिलीज होता है, मैं ये सबको, हम्म, चलो ठीक है, okay, can I write here, या I have to write here, there is no space, so let me write here. Okay, yes, see, thrombokinase release होने के बाद मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, मतलब आपको समझ में आ जाएगा कि ये, हाँ, प्रीवियस में जाना है आपको, ठीक है। थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज होने के बाद हमारा क्या होता है, हम्म, हम्म, यस, थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज हो गया। थ्रोम्बोकाइनेज क्या करता है, वो एंजाइम की तरह काम करता है with the help of calcium ions present in the plasma. हमारे ब्लड प्लाज्मा में क्या है, कैल्शियम आयंस होते हैं, ठीक है। वो थ्रोम्बोकाइनेज क्या करता है, कैल्शियम के साथ मिलकर हमारे ब्लड में जो इनएक्टिव प्रोथ्रोम्बिन है उसको क्या कर देता है, थ्रोम्बिन। ओके, थ्रोम्बोकाइनेज आ गया। सेकेंड स्टेप देखते हैं, सेकेंड, सेकेंड में क्या हो गया, thrombokinase T H P K calcium, okay, calcium ions, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके क्वेश्चन में आएगा, मैं बार बार बोल रही हूँ। Which is the mineral that helps in the formation of blood clot, तो आप क्या लिखोगे, कैल्शियम। ओके, ये क्या हो गया, हमारा जो इनएक्टिव प्रोथ्रोम्बिन था, प्रोथ्रोम्बिन, ये लिखो आप इनएक्टिव, उसको क्या बना दिया, एक्टिव, हम्म, उसको क्या बना दिया, एक्टिव थ्रोम्बिन। ओके, उसको क्या बना दिया, एक्टिव थ्रोम्बिन। अब ये थ्रोम्बिन क्या करेगा, Thrombin in the presence of calcium ions reacts with the soluble fibrinogen of the plasma to convert it into insoluble fibrin. ये क्या है, ये जो थ्रोम्बिन है ये फिर क्या करेगा, यहाँ पे कैल्शियम आयंस प्रेजेंट है, कैल्शियम आयंस के हेल्प से ये क्या करेगा, हमारा जो फिब्रिनोजेन ब्लड में है फिब्रिनोजेन वो क्या है, इनसॉल्युबल, उसको क्या कर देगा, fibrin, that is soluble, fibrin soluble. Okay, तो फिर ये फिब्रिन क्या करता है, फिब्रिन है क्या, fibrin is a solid substance that forms thread. ये कुछ थ्रेड सा बना देता है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो ये जो है, ऐसे देख लो, ये जो थ्रेड लाइक कुछ बना है इसको ही हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, फिब्रिन। ओके, तो फिर वो स्टिकी सा भी फॉर्म करता है, मतलब थ्रेड होता है वो स्टिकी सा होता है। अगर वो थ्रेड स्टिकी सा ना हो तो क्या होगा, वो नेटवर्क नहीं फॉर्म होगा, जो मेस, अ, मतलब एक नेटवर्क के तरह, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था प्रीवियसली, ऐसा कुछ फॉर्म कर देता है, जैसे आप समझ लो ये कुछ नेटवर्क सा, मतलब जाल सा बना देता हो वहाँ पे, ताकि वो जो फर्दर ब्लड लॉस को वो रोक सके। ओके, ठीक है, इसीलिए हम बोल सकते हैं, जैसे कि आप देखो थ्रोम्बोसाइट्स क्यों बोलते हैं प्लेटलेट्स को, यहाँ पे हमारा पहला क्या हो गया, थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज हुआ, थ्रोम्बोकाइनेज ने क्या किया, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन किया। तो यहाँ पे जो thrombin around that word thrombin, okay, clot को हम थ्रोम्बोस बोलते हैं, इसलिए ये जो होता है मतलब पूरा क्लॉटिंग जो सिस्टम है उस किसके वजह से हुआ, पहले थ्रोम्बोकाइनेज रिलीज हुआ प्लेटलेट्स से, इसीलिए तो हुआ ना, तो उसको इसीलिए हम क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स। ओके, उसके अंदर वो जो मतलब नेटवर्क सा है उसके अंदर हमारा जो जितना भी, अ, प्लेटलेट्स है, जो भी है प्लेटलेट्स है, जितने भी ब्लड कॉर्पसल्स है, platelets, W B Cs, R B Cs, वो ट्रैप होके रह जाते हैं। और जो प्लाज्मा निकलता है, दैट इज मैंने आपको बताया अभी, the blood plasma without fibrinogen is called serum. ये आ सकता है, सीरम क्या है, ये आप लिख लो सीरम, ये देख लो सीरम, सीरम, सीरम और प्लाज्मा में एक डिफरेंस आप यहाँ पे पकड़ सकते हो कि सीरम में फिब्रिनोजेन नहीं होता, जबकि ब्लड प्लाज्मा में क्या होता है, फिब्रिनोजेन होता है। Okay, serum, blood plasma without फिब्रिनोजेन। ओके, इसको क्या बोलते हैं हम? सीरम बोलते हैं। जो ब्लड प्लाज्मा होता है without fibrinogen that is called serum, और जो सॉलिड मास रह जाता है अंदर उसको हम क्या बोलते हैं? क्लॉट। ओके, ये आप देख सकते हो क्लॉटेड ब्लड, ये है सीरम। ओके, सो आपका मतलब clotting Factor यहाँ पे कंप्लीट हुआ। मैं आग, मतलब, आ, मैं आशा करती हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा, क्योंकि इतना ही आपके सिलेबस में है, ज़्यादा मतलब एलाबोरेट करके वहाँ पे नहीं लिखा है। और एक चीज़ आप याद रख सकते हो, एक विटामिन है vitamin K, that vitamin K helps us, वो किसमें हेल्प करता है? क्लॉटिंग में हेल्प करता है, जो कि शायद आपके बुक में कहीं लिखा नहीं है, लेकिन वो कहाँ पे हेल्प करता है? क्लॉटिंग में हेल्प करता है। ओके, वो भी क्वेश्चन आता है, which vitamin helps in the clotting of blood, that is vitamin K, vitamin K clotting. Okay, ये आप याद रख लो, ये क्वेश्चंस आते हैं, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठा के देख लो, क्वेश्चंस आते हैं। So here we will end our lecture. So thank you students, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।